आज मैं आप लोगों के लिए एक तीखी सी, सिंपल सी, बेहद कम चीज़ों से बनने वाली हरी भुजिया की रेसिपी शेयर करने वाली हूँ, जिसके लिए मैंने चार मीडियम साइज़ के आलू को छील के पतला पतला कट कर लिया है। आप भी आलू को पतला काटिए क्योंकि हमें इसे कढ़ाई में बनाना है। एक मिक्सर के जार में एक हैंडफुल हरी धनिया, चार हरी मिर्च, आधा चम्मच नमक डालेंगे और इसमें हम थोड़ा सा पानी डालेंगे। इसे अच्छे से ब्लेंड कर लेंगे। देखिए कितना अच्छा सा हमारा पेस्ट रेडी हो चुका है। अब एक कढ़ाई में डालेंगे दो टेबल स्पून तेल और रेडी किया हुआ हरा पेस्ट। इस पेस्ट को हमें सिर्फ यूज़ करना है, इसके अलावा हमें भुजिया में कुछ भी नहीं डालना है। जार में एक कप पानी डालकर इसे भी डाल देंगे और कटे हुए आलू को भी मिक्स करके ढक देंगे। मीडियम फ्लेम पे इसे 10 मिनट तक पकाएंगे। इस पेस्ट को बिल्कुल भी भूनना नहीं है क्योंकि इससे हमारा कलर ख़राब हो सकता है भुजिया का। तो 10 मिनट के बाद एक बार इसे चेक कर लेते हैं कि हमारे आलू अच्छे से कुक हो चुके हैं कि नहीं। आलू हल्का सा कच्चा है तो बस इसे पाँच मिनट और हमें ढककर पकाना है। अब देखिए पाँच मिनट और हो चुके हैं। अब हम अपने आलू को चेक कर लेते हैं। हमारा आलू बिल्कुल अच्छी तरह से गल चुका है और बहुत ही अच्छा सा हमारा भुजिया रेडी हो चुकी है, पर इसमें थोड़ा सा पानी है तो इसे हाई फ्लेम पे हम दो मिनट के लिए कुक कर लेते हैं ताकि हमारा पानी अच्छे से गल जाए। तो देखा आपने कितनी अच्छी से हमारी आलू की भुजिया रेडी हो चुकी, कितनी सिंपल डिश है ये। आप चाहे तो इसमें ज़ीरा वगैरह और मसाले भी ऐड कर सकते हैं, लेकिन ये ऐसे ही बहुत टेस्टी लगता है। अगर आप तीखा पसंद करते हैं और आपको ये ऐसी तीखी चीज़ें खाना पसंद है तो आप एक बार इसे ज़रूर बनाइएगा, खाइए पिए और इन्जॉय कीजिए। रेसिपी अच्छी लगी हो तो ये सब्सक्राइब का बटन दबाएं, बराबर पे जो बेल का आइकन है उसे दबाने से मेरी रेसिपी सबसे पहले फ्री में देखने मिलेगी। वीडियो अच्छी लगती हो तो थम्स अप दें।